दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्त इस वक्त की बड़ी अपडेट लेकर के आ गए हैं राजस्थान सरकार का जो पॉलिटिकल क्राइसिस है, यानी कि राजनीतिक जो घटनाक्रम है, सियासी जो घटनाक्रम है। अशोक गहलोत की जैसे ही घोषणा हुई कि वो राष्ट्रीय स्तर पर जा रहे हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष बने कांग्रेस पार्टी के, उसी के बाद से जो बवाल है राजस्थान में मच गया है और सचिन पायलट मुख्यमंत्री नहीं बने, इसी को लेकर के 80 विधायक हैं कांग्रेस के, उन्होंने जो विधानसभा अध्यक्ष हैं सीपी जोशी, उनको इस्तीफा सौंपने का ऐलान कर दिया। इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट बता रहे हैं दोस्तों। हालांकि एजुकेशन का चैनल है, लेकिन हमारा जो सरकार है राजस्थान सरकार, उसमें इस वक्त की ये बड़ी अपडेट है कि 80 विधायक इस्तीफा सौंपने के लिए तैयार। सीपी जोशी जो विधानसभा अध्यक्ष हैं उनके आवास पर जा रहे हैं। बहुत बड़ी खबर है, 80 विधायकों ने इस्तीफे पे साइन कर दिए हैं, सिग्नेचर कर दिए हैं और इन्होंने कहा है कि हमारी पसंद या तो अशोक गहलोत हैं या फिर 102 विधायक। आपको याद कराएं दोस्तों, दो साल पहले मुख्य सचिन पायलट अपने 19-20 विधायकों के साथ मानेसर चले गए थे कि उनको सीएम बनाया जाए। इसी बात को लेकर के एक डेढ़ महीने तक जो सरकार है होटलों में चलती रही। 102 विधायक थे कांग्रेस के, निर्दलीय और थे उसमें 19-20 लोग। तो इस तरीके से क्या हो रहा है कि ये लोग जो कांग्रेस के विधायक थे 102 यानी कि 102 विधायक, ये नहीं चाहते कि सचिन पायलट सीएम बने और उन्हीं को रोकने के लिए इन्होंने ये इस्तीफे की धमकी दी है। और धमकी नहीं है बल्कि इस तरीके का आधिकारिक जो ऐलान है वो भी यहाँ पे किया है। और हालांकि जो मल्लिकार्जुन खड़गे हैं और अजय जो माकन हैं वो आए हुए हैं राजस्थान में विधायकों के मन को टटोलने के लिए कि आखिर उनके मन में क्या है, वो किसे सीएम बनाना चाहते हैं विधायक, क्योंकि दोस्तों विधायकों की राय शुमारी ही बेहतर मानी जाएगी। आप और हम तय नहीं करेंगे कि मुख्यमंत्री कौन होना चाहिए, ये विधायक लोग ही तय करेंगे। और अब तक 80 विधायकों ने इस्तीफा दे दिया है, ये बड़ा अपडेट है। अब इसके बाद घटनाक्रम तेजी से बदलने वाले हैं, किस तरीके से सरकार इसको मैनेज कंट्रोल करेगी, और ये बड़ा पॉलिटिकल क्राइसिस इस वक्त का राजस्थान में खड़ा हो गया है। हालांकि अशोक गहलोत के अध्यक्ष चुनने में अभी काफ़ी दिन बाकी हैं, 30 तारीख तक तो नामांकन होने हैं, 17-18 के आसपास शायद इसका चुनाव है, 18 को इसकी आधिकारिक घोषणा हो जाए कि राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन है, लेकिन उससे करीब 20 दिन पहले ही ये बड़ा घमासान राजस्थान में हो गया है। धारावाल के आवास से सभी जाएंगे सीपी जोशी के आवास। मौजूदा सभी जो विधायक हैं उन्होंने इस्तीफे पर साइन कर दिए हैं, इस्तीफा एक तरीके से दे दिया है। संयम लोढ़ा का भी बयान आया है कि अशोक गहलोत हमारे नेता हैं, तो ये यहाँ पर है।
इस वक्त की बड़ी अपडेट दोस्तों, देख सकते हैं किस तरीके से सचिन पायलट को रोकने के लिए इस तरीके की चीज़ें की जा रही हैं। हालांकि मुख्यमंत्री कोई भी बने हम इससे इत्तेफाक नहीं रखते, लेकिन जिस तरीके के हालात राजस्थान में एकदम से पैदा कर दिए गए हैं उनको देखते हुए सरकार की स्थिति इस वक्त क्या हो रही है सबके सामने है। अस्सी, पिचासी या सौ विधायक इस्तीफा सौंपते हैं तो ये सरकार के लिए बहुत बड़ा खतरा है अपने आप में। धन्यवाद दोस्तों, जो भी अपडेट होगा आप तक जरूर पहुंचाएंगे। लेकिन ये सचिन पायलट का जिस तरीके से नाम आ रहा था कि उनको सीएम बनाया जा सकता है, उन्हीं को रोकने के लिए ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं विधायकों ने की हैं। उनका कहना है विधायकों का कि अस्सी जो हम जो विधायक हैं एक सौ दो, उनमें से कोई किसी एक को सीएम बना दे बना दिया जाए, लेकिन इस तरीके से इस्तीफे सौंपे जा रहे हैं। धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद, जय भारत।